काल्पनिक बातों पर नहीं हो सकती, अगर आधार है प्रमार है तो सामने रखिए चीन भारत की सीमा में घुसा है, उसके लिए आप देश के प्रधान मंतरी को जिम्मेदार ठहराते वे सवाल पूछिए रोहिक सर्दाना मैं आपको ये चुनोती देता हूँ हमारे देश में मीडिय कुछ केने जुने मुद्धों पर डिबेट करता है आज कल तो वे एक ही मुद्धे पर अलग-अलग एंगल बना कर डिबेट कर रहा है पर कुछ नेता ऐसे भी हैं चो आज भी उन्हें मीडिय डिबेट्स में असल मुद्धे उठाते हैं और बेबाकी से सत्ता में बैठी पार्टी से सवाल करते हैं और मीडिया एंकर को टोकते भी दिखते हैं आज हम ऐसी एक नेता की बात कर रहे हैं जिनका नाम है आशुतोष आज हम उनकी डिबेट्स का जिकर करेंगे जिनमें वे मीडिया को टोकते दिखाई दे रही है आज तक पर कॉंग्रेस के मुद्धे पर डिबेट में फ्रीडम आफ स्पीच का जिकर हुआ एंकर अंजना ने आशुतोष से इस पर सवाल किये जब आशुतोष ने अपने जवाब में मीडिया की अजादी को लेकर टिपनी की तब अंजना परिशान दिखाई दी और सवाल करने लगी जिस पर आशुतोष ने अंजना के सवाल को करारा जवाब दिये अजना परिशान दिखाई आशुतोष ने जब दोटाई जना जब दोटाई जाने का खत्राई जो तमाम मीडिया हाउसे की आप कर रहे हैं यह आपके कलपना के पंक हैं यह आपके पास इसका प्रमार है जो सवाल आप उससे पूछ रहे हैं यह सवाल तो आपको खुद अपने आप से पूछना चेकिये था काल्पनिक बातों पर नहीं हो सकती अगर आधार एप्रमार है तो सामने रखिए आज आप टीवी पे बैठे हैं खूब है और हम लोगों ने सवाल पूछे हैं एंडी टीवी पर सुशांत केस में मीडिया ट्राइल पर डिबेट हुई इस डिबेट में न्यूस नेशन के पत्रकार दीपक चुरसिया भी डिबेट में मौजूग थे एंकर ने आशुतोष से मीडिया ट्रायल को लेकर सवाल किया, आशुतोष ने मीडिया पर कुछ इल्जाम लगाई, जस पर दीपक चुड़ा से भड़क उठे और दोनों के बीच पहस्ट शुरू हो गई इस देश के अंदर सुप्रीम कोट पे किस तरीके से हो रहा है मामुला जुदिश्यरीपा किस तरीके के दवाव पढ़ रहें उसने बहस भाह होना चाहिए प्रशानद भूशन का मसला इस में बहस नहीं होनी चाहिए आज तक पर एमजनसी की तुलना आज के समय से करने को लेकर डिबेट हुई इस डिबेट में एकर रोहिट सर्दाना ने आशुतोर्श से सवाल तु किया पर प्रेस फ्रीडम पर टिपनी को लेकर तंच कसा जिसका अशुतोष ने मूँ तोड जवाब दिया लेकिन आज जो लोग यह कहते हैं कि हिंदुस्तान का मीडिया स्वतंत्र है उनको भी अपने अंदर जहां कर देखना चाहिए और पूछना चाहिए क्या वाकई मीडिया जो है देश के प्रधान मंतिरी नरेंदर बोती से सवाल पूछ सकता है क्या वाकई वाकई इस देश का म न्यूज नेशन पर राम मंदिर के विशे में डिबेट हुई इस डिबेट में एंकर ने कमुनिलिजम को लेकर आशुतोर से सवाल किया आशुतोर ने बीजेपी नेता संबत पात्रा को बाबरी मस्जित का धांचा गिराने पर सच बोलने को कहा जब संबत की बच्चाव मे एंकर दीपक आए तो आशुतोर ने दोनों को जुप करवा दिया आज तक बीजेपी के किसी भी नेताने छोटे हो या बड़े ये नहीं माना कि बाबरी मस्जित उन्होंने गिराई है तो संबित फात्रा ये बताए कि वह जिते भावरी मस्जित बीजेपी ने गिराई है लेगा इसका जवाब पर इंटरेस्टिंग है संबित फात्रा आप जानना चाहते है ना जवाब देता हूं आश्टोष जी हिस्टारिक उत्तर रहेगा आश्टोष आपने बिल्कुल या ना में जवाब दीजिए हिस्टारिक नहीं हाँ या ना में जवाब दीजिए वीजेपी ने गिराई है नहीं गिराई है या आप डिक्टिट नहीं कर सकते है मैं जवाब द आज तक पर गंगना के मुद्धे कर डेथ हुई यइस डेथ में एक ने शेप सिना की कंगना का ओफेस तोड़ने की कारवाई पर सवाल की जिस पर आशुतोष ने एंकर का ध्यान बाकी मुद्धों पर लाने की कोशिश की और इन मुद्धों को नजर अंदाज करने पर उन्हें टोका भी अगर आपने बुलाया तो मुझे बोलने दीजिए ना मैं आप इसे पूछ रहे हैं सर्थ नाराज क्यों रहे हैं यह जवाब दीजेए अप बीजेपी को डिफेंट कर रहे हैं आप इसे को नोटिस मिलाव दीजेए अब दिखाट हैं आशुतोष पहले खुद भी पत्रकार रह चुके हैं बाद में उन्होंने पॉलिटिक्स जोईन की इस वज़ा से वे खुल के मीडिया के लूचना करते हैं आशुतोष अकसर मीडिया और बीजेपी नेताओं का ध्यान उन मुद्वों पर केंद्रित करते हैं जिन पर मीडिया कभी डिबेट नहीं करता हम उमीद करेंगी के वे आगे भी सत्ता में बैठी पाटी से सवाल ऐसे ही करते रहेंगे Bureau Report, Punjab Today TV